साथियों, फिर हम इसके पार्ट टू को लेके आए हैं यूनिट नंबर थ्री को। जैसे कि आपने पहले वीडियो में देखा होगा, यूनिट नंबर थ्री में हमने पार्ट वन में सत्तर क्वेश्चनों को देखे थे। उसके बाद में पार्ट टू में हम अगले सत्तर क्वेश्चनों को देखेंगे। इस तरीके से लगभग में हम चार पाँच वीडियो में इस यूनिट थ्री को ख़त्म कर देंगे, क्योंकि यूनिट थ्री में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है और यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, इसलिए तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, दोस्तों को शेयर कर देना है। कोई भी प्रॉब्लम है तो कॉमेंट सेक्शन में हमसे पूछ कर उस प्रॉब्लम को सोल्यूशन प्राप्त कर सकते हैं। चलो स्टार्टिंग करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है एक योगी के लिए सबसे अच्छा योगा योग शासन योग आसन कौन सा होता है? ठीक है, तो योग आसन कौन सा होता है एक योगी के लिए? यदि ये कोई योगी है, यदि वो योग शासन करता है तो सबसे अच्छा कौन सा होगा? ठीक है, तो ये होगा हमारा पद्मासन। कौन सा कहलाता है? पद्मासन कहलाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग का अंग नहीं है? तो वो नहीं है हमारा सी, जिसे कहते हैं तत्व ज्ञान का योग, एक अष्टांग योग का अंग नहीं है। अष्टांग योग के कितने भाग होते हैं? तो अष्टांग योग के आठ भाग होते हैं, तो अष्टांग का मतलब आठ, याद रखिए इस बात को। एंड चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं राइट। चलो आगे देखिए, आगे क्वेश्चन हमारा सेवेंटी फोर को देखेंगे। यह कह रहा है अठ योग, जो हठ योग है, बता देता हूँ। अब हम बात करेंगे हठ योग, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये है हठ योग का शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है। तो हठ योग का जो शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है वो कहलाता है हमारा हठ योग ग्रंथावली। क्या कहलाता है? हठ योग ग्रंथावली, ठीक है, ग्रंथावली से बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि योग शासन का जो योग योगा शासन होता है, योग आसन, योगा शासन या फिर योग आसन, तो योग आसन का प्रारंभ किसने किया था एंड कौन सा योग, आ, कौन योग निर्माता के रूप में विख्यात है? मतलब इस योगा के लिए सबसे पहले कौन लाया था, इस तरीके से कहता है, ये फिर योग आसन में योग आसन का प्रारंभ किसने किया था? तो 75 का जो क्वेश्चन का आंसर है वो है हमारा शिव जी लाए थे। कौन लाए थे? शिव जी लेके आए थे, ठीक है, याद रखिए शिव जी को जाता है, उसका विख्यात कौन है? शिव। एंड योग का अर्थ क्या होता है? तो योग का अर्थ होता है आत्मा को परमात्मा से जोड़ना, योग का अर्थ होता है। एंड शुद्धि क्रिया को किस नाम से जानते हैं? तो शुद्धि क्रिया को जो जानते हैं वो जानते हैं हम अष्टक्रम के नाम से जानते हैं। एंड योग के कितने चरण हैं जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा को शुद्धिकरण शुद्धिकरण को निश्चित करते हैं? तो 78 का जो आंसर है वो ए है, वो आठ है। तो आपको योग के कितने चरण हैं? तो आठ चरण है जो शरीर, आत्मा और मस्तिष्क के शुद्धिकरण को निश्चित करते हैं। तो आठ योग हैं, इस बात को याद रखिए। एंड अठ योग वह योग है, आठवां योग, मतलब अठ योग का मतलब अठ योग वह योग है जिसके द्वारा प्राप्त होता है। आठवां योग कौन सा है? आठवां योग को अठ योग के नाम से जानते हैं, जो हमें क्या प्राप्त होता है?
बी ऑप्शन, इनमें से हमें कुछ भी प्राप्त नहीं होता है, ठीक है। इनमें से मतलब सारी कौन सी बुद्धि प्राप्त होती है, ज्ञान प्यार भी प्राप्त होता है, भक्ति भी प्राप्त होती है अठ योग में, लेकिन इनमें से कोई नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, योग जिसके द्वारा प्राप्त होता है, अठ योग से हमें क्या है, इनमें से कुछ भी प्राप्त नहीं होता है, ठीक है। ये तो हमें पहले वाले योग, आठवें योग से ऐसा कुछ भी प्राप्त नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक विकृतियों से मुक्त दिलाता है, तो यह मुक्ति दिलाता है या फिर हम वहाँ से फ्री कर देता है, इस तरीके से कहते हैं मानसिक विकृतियों से मुक्ति दिलाता है। तो कौन दिलाता है? तो आप सभी को आएगा योग दिलाता है। एंड मानसिक तनाव को दूर करने में सर्वश्रेष्ठ साधन क्या है? तो आप कहेंगे वो है योग। यदि आप योगा करते हैं तो आप मानसिक तनाव से प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। एंड योग यह कह रहा है योगियों द्वारा सिद्धासन प्रमुख रूप से अपनाया जाता है, तो कौन सा अपनाया जाता है? आप सभी का आंसर आना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, जिसे कहते हैं ध्यान के लिए। जो हम सिद्धासन जिसे करते हैं वो ध्यान के लिए करते हैं, किसी का ध्यान रखते हैं। एंड यहाँ बात करें आसनों के, आसनों से लाभ होता है, तो आसनों से क्या-क्या लाभ होता है? तो आपको उपरोक्त सभी मानसिक, शारीरिक एंड जो आपकी आध्यात्मिक जो है वो ठीक हो जाती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि योगस्थ चित्त, योगास्त चित्त वृत्ति निरोध, निरोधा कह सकते हैं, ठीक है, किस, किसने कहा था? तो ये जो कहा गया था <clears throat> ये कहा गया था साथियों बी, कह सकते हैं महर्षि पत, पतंजलि के द्वारा कहा गया, ठीक है, तो महर्षि पतंजलि थे उनके द्वारा कहा गया था। शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की जो दृष्टि से कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ है? यदि हम बात करें शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की दृष्टि से जो आसन सबसे अच्छा है वो कौन सा है? तो हमने पहले भी आपको बता चुका हूँ इसके बारे में। इसे हम बोलेंगे सबसे अच्छा जो आसन होता है वो हमारा कहलाता है सर्वासन, क्या कहलाता है? सर्वासन कहलाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए की ओर चलेंगे। एंड व्यायाम का एक क्रिया है <clears throat> तो जो प्राणायाम होता है वो कैसी क्रिया होती है? तो आप सभी का आंसर आना चाहिए डी, उपरोक्त सभी, मस्तिष्क श्वासन और जीवन शक्ति के लिए ये एक क्रिया होती है, ठीक है। यह है धारण उपयोगी होता है। अथवा में एक क्वेश्चन आ सकता है, धारण एक अच्छा व्यायाम है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका ऑप्शन नंबर सभी लोग देंगे एकाग्रता के लिए एक धारण कहलाता है, धारण उपयोगी होता है, एक अच्छा व्यायाम है धारण करना, तो एकाग्रता के लिए कहते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में कौन चतुर्युग में शामिल है? तो चतुर्युग में चतुर्युग जो युग है वो कौन शामिल होता है? तो ऑप्शन नंबर उपरोक्त सभी, कर्मयोग, राजयोग और भक्ति योग तीनों शामिल होते हैं। एंड यहाँ कह रहा है सुख, जो कह सकते हैं सुखासन जो होता है उसको कहा जाता है, ठीक है। सुखासन जो है उसको क्या कहते हैं? तो आप सभी का आंसर आएगा बी ऑप्शन, जिसे धारण साधारण स्थिति को आसन बोलते हैं। योगासन कह सकते हैं योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाता है? तो आप सभी को पता होगा जो सुखास योगासन होता है उसका जो प्रारंभ होता है या फिर स्टार्टिंग जो होती है वो सूर्य नमस्कार से की जाती है। किससे की जाती है? सूर्य नमस्कार से की जाती है। शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम किसने किसे माना जाता है या शरीर का जो संपूर्ण हम व्यायाम जो करते हैं वो किसे माना जाता है? तो हमने आपको पहले भी इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किया था, सूर्य नमस्कार को ही बोल सकते हैं कि शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण जो व्यायाम होता है वो सूर्य नमस्कार। एंड अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? योगा दिवस की बात करें तो को मनाया जाता है योगा दिवस, जिसे कहते हैं अभी हमारे यूपी में, हमारे देश में योगा दिवस मनाया जाता है, अब तो विदेश में भी योगा दिवस मनाने लगे हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस कितना मनाया जाता है? तो आपको के 21 जून को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आसन करने में या करने से क्या लाभ होते हैं? आसन करने में या फिर आसन करने से आपको क्या लाभ होते हैं वो आपको बताना है। तो आपको उपरोक्त सभी लाभ होते हैं। मस्तिष्क और शरीर में को शक्ति प्रदान होती है, नाड़ियों आंतों सफाई हो जाती है एंड शरीर स्वस्थ और सुडौल बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रजासन सहायक होता है। तो ब्रजासन जो सहायक होता है वो पाचन विकारों में सबसे बेहतरीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाने के खाने के बाद ब्रजासन किया जाता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीति एक प्रकार है, नीति क्या होता है? ये एक क्या होता है, योगिक स्पष्ट कर्म होता है नीति, ठीक है। यहाँ कह रहा है कलाप भक्ति से योग दूर होते हैं, ठीक है, योग दूर होते हैं तो किस लिए होते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी, मस्तिष्क के जितने भी रोग हैं वो दूर हो जाते हैं कपाल भारती का, ठीक है। कह रहा है कि कपाल भारती से रोग दूर होते हैं, तो कौन कौन से रोग दूर कपाल भारती से? तो आप सभी को पता होगा कपाल भारती करने से हमारे मस्तिष्क के हैं वो दूर हो जाते हैं। एंड योगासन जो है किस समय करना चाहिए और करते समय सर्वोत्तम समय कौन सा है, सर्वोत्तम समय जो बोलता है कपाल भारती का वो कौन सा होता है? तो आप सभी का आना चाहिए सूर्य निकलने से पहले आपको योग शासन करना चाहिए जो सबसे बेहतरीन है। एंड रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वोत्तम लाभ लाभदायक होता है? तो सबसे उत्तम जो लाभदायक होता है वो होता है श्वासासन। श्वासासन जो होता है रक्तचाप में सब होता है। यदि आप सांप से अपने मतलब कि सांस, जिसे हम श्वासन श्वासन कह सकते हैं, जो श्वासन जिसे हम सांस से रिलेटेड जो, ठीक है, तो याद रखिए जो श्वासन श्वासासन होता है उससे रक्त संबंधित सभी संबंधित लाभकारी होते हैं। आसन में रक्त संबंधित सबसे बेहतरीन जो है आसन है, ठीक है, वो है हमारा श्वासासन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मस्तिष्क को बल प्रदान करने वाला सबसे आसन कौन सा है? तो मैंने आपको बताया सबसे जो मस्तिष्क को बल प्रदान करता है।
वो होता है हमारा प्राणायाम, ठीक है। यदि हम प्राणायाम करेंगे तो मस्तिष्क बहुत ज़्यादा बलवान हो जाता है। एंड या कह सकते हैं योगासन हेतु कौन सा स्थान उपयुक्त है, तो कह सकते हैं बी ऑप्शन, जिसे कहते हैं समतल, ठीक है, समतल वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि योग का स्रोत है, तो योग का स्रोत कौन सा होता है? बी ऑप्शन, ठीक है, उपनि उपनिष्ठ बोल सकते हैं। तो योग का जो स्रोत है वो उपनिष्ठ है, क्या है? उपनिष्ठ। एंड ग्रंथि कितने होते हैं, ग्रंथ कितने होते हैं, ठीक है, तो ग्रंथ जो होते हैं हमारे वो हमारे <clears throat> पाँच ग्रंथ दे रखे हैं, पाँच ग्रंथ है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आसन की पूरी आसन की बुरी मुद्रा का कारण क्या होता है? आसन की जो बुरी मुद्रा होती है उसका जो कारण होता है वो उपरोक्त सभी होते हैं, आदत होता है, बीमारी होती है एंड अपर्याप्त भोजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है योग विज्ञान का मूलभूत ग्रंथ निम्नलिखित में से कौन सी या निम्न में से किसकी रचना है? कह सकते हैं जो योग विज्ञान है उसका मूलभूत जो ग्रंथ है वो निम्न में से किसकी रचना है? तो अब सभी का आंसर आएगा वो जो रचना है वो बी ऑप्शन पे आएँगे, पतंजलि की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है 105, जिसे कह सकते हैं योग योग न केवल स्वास्थ्य और भौतिक लाभ लाता है बल्कि बल्कि डॉटेड को ऊर्ध्वगामी बनाकर आत्मप्रज्ञा को भी बढ़ावा देता है। तो देखो आत्म जो प्रतिज्ञा होती है उसको भी बढ़ावा देता है, बल्कि मतलब किसको लेना, बल्कि आत्मा को, ठीक है, कह सकते हैं ऊर्ध्वगामी बनाकर आत्म, आत्मा को अनु के अनुसार को कह सकते हैं, बल्कि अनुसार नहीं, साधारण या कर्म, कर्म को ही अब या फिर आत्मा को। तो आप यहाँ ऑप्शन नंबर ए आत्मा लगा सकते हैं, आत्मा को, ये डॉटेड की जगह आत्मा, बल्कि आत्मा को ऊर्ध्वगामी बनाकर आत्म प्रतिज्ञा को भी बढ़ावा बढ़ाता है, फिर बढ़ावा देता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा योग के अनुप्रयोग के संदर्भ में सत्य है? वो है हमारा ए ऑप्शन, जिसे कह सकते हैं जीवन समस्याओं का समाधान, ठीक है। तो जीवन समस्याओं का जो समाधान होता है वो योग योग के अनुप्रयोग संदर्भ में सत्य है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुप्रयुक्त जो दर्शन किस प्रकार परिलक्षित होती है या होता है? तो वो होता है हमारा ऑप्शन नंबर सी, मानव के उपयोग से। क्या होता है? मानव के उपयोग से। निम्नलिखित में कौन अनुप्रयुक्त दर्शन का भाग है? अनुप्रयुक्त जो दर्शन है वो है उपरोक्त सभी। ऑटोलॉजी भी है, तत्व मीमांसा भी है एंड तर्कशास्त्र भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अनुप्रयुक्त दर्शन का उपयोग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो अनुप्रयुक्त जो दर्शन है उसका जो प्रयोग है वो हमारा व्यवहारिक मामलों का अध्ययन एक अनुप्रयुक्त दर्शन का उपयोग है, यूज है। एंड पतंजलि योग दर्शन एंड वैदिक योग दर्शन का दर्शन के सार डॉट डॉट के रूप में उपयोगी है। तो 110 का आंसर हो जाएगा हमारा बी ऑप्शन, व्यवहारिक, व्यवहारिक सार कह सकते हैं, सार व्यवहारिक रूप में उपयोगी है। पतंजलि योग का दर्शन है और वैदिक दर्शन ये हमारे व्यवहारिक के लिए बहुत अच्छा है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय दर्शन के प्रमुख उद्देश्य निम्नलिखित में से हैं, तो वो है हमारे सी ऑप्शन, जिसे कहते हैं दुखियों की नियुक्ति, दुखियों की नियुक्ति के लिए, ठीक है। तो 100, तो इससे क्या हुआ आपको पता चल गया, ऑप्शन नंबर सी दुखों की निवृत्ति कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है चेतना शब्द का उपयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो चेतना शब्द का जो उपयोग है वो किसके लिए किया जाता है? तो सभी का ऑप्शन नंबर डी, उपयोग सभी के लिए, बुद्धि के लिए, ज्ञान के लिए एंड जीवन के लिए किया जाता है। एंड चेतना की परिभाषा निम्नलिखित में किसने दी थी? तो चेतना की जो परिभाषा दी गई थी तो वो दी गई थी ऑप्शन नंबर बी, जो विलियस जेम्स थे उनके द्वारा दी गई थी। निम्नलिखित में से किसने कहा था कि चेतना एक व्यवहार प्रक्रिया है? ये किसने कहा था कि चेतना एक क्या है, प्रवाह प्रक्रिया है, ठीक है। चेतना एक क्या है, प्रवाह प्रक्रिया है, ये किसने कहा था? सभी का ऑप्शन नंबर आएगा सी ऑप्शन, जिसे कहते हैं रविंद्र, रविंद्र जैन ने कहा था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, यहाँ कह रहा है चेतना को वेदों के अनुसार निम्नलिखित में से किस रूप में प्रदर्शित किया गया है? तो वेदों के अनुसार जो प्रदर्शित किया गया है वो किया गया है हमारा जो, जो जड़ एंड कह सकते हैं जो जड़ है, भूत है, ठीक है, से चेतना का विकास होना, जड़ भूत से चेतना का विकास होना चेतना के वेदों के अनुसार निम्नलिखित दर्शनों से कहा गया है, तरीके से कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देख प्रदर्शित किया गया है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पतंजलि योग सूत्र के अनुसार चेतना एक स्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो पतंजलि योग सूत्र के अनुसार चेतना का जो स्वरूप निम्नलिखित में से कौन सा है वो है हमारा आ, वो कह सकते हैं क्रियात्मक चेतना है। कैसी है? क्रियात्मक चेतना। ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब शरीर की नाड़ियों में प्राण वायु संचारण नहीं होती है या फिर नहीं करती है तब डॉट डॉट उत्पन्न नहीं होता है। तो क्या चीज उत्पन्न नहीं होता है? तो आप सभी का आंसर आएगा ए ऑप्शन। उसमें क्या होता है? चित्त, जो चित्त है वो उत्पन्न नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चेतना, चेतना की चतुर्थ अवस्था निम्नलिखित में से कौन सी है? तो चेतना की जो चतुर्थ अवस्था है वो है हमारी तुरीय अवस्था। क्या कहलाती है? तुरीय अवस्था चतुर्थ अवस्था कहलाती है। एंड उपनिषद में चेतना की व्याख्या के लिए निम्नलिखित में से कौन किसको या फिर किसका सहारा लिया जाता है? तो जो उपनिषद में चेतना की व्याख्या करने के लिए जिसका सहारा लिया जाता है वो क्या है? तो वो है खंडात्मक प्रवृत्ति। जो खंडनात्मक जो प्रवृत्ति होती है उसका उपयोग किया जाता है या फिर सहारा लिया जाता है। चेतना को निम्नलिखित में से किसका मूल आधार माना गया है? तो चेतना का जो निम्नलिखित में से मूल आधार माना गया है वो ज्ञान का माना गया है, ज्ञान का। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया कि वैदिक ऋषियों ने मानव चेतना के विकास को निम्नलिखित में से किस रूप में स्पष्ट किया है? तो वो किया है ए ऑप्शन के लिए। क्या कहा है? ए ऑप्शन, जिसे कह सकते हैं आध्यात्मिक दर्शन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांडुक्य उपनिषद में चेतना के कौन से स्वरूप को या स्वरूप की चर्चा की गई है या कौन से स्वरूप की चर्चा या स्वरूप को चर्चा किया, चर्चित किया गया है? तो वो किया गया है 122 क्वेश्चन का सटीक आंसर ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि चिंत गीता में चेतना को किस रूप से स्पष्ट किया गया है? तो गीता है जो हिंदुओं की गीता में चेतना को जो स्पष्ट किया गया है वो किस लिए किया गया है? तो आप कहोगे ए ऑप्शन, इस पर कृपया के लिए किया गया है, भगवान की कृपा प्राप्त हो इसलिए चेतना को चेतना को इस रू, किस रूप में, तो इस पर कृपा के रूप में स्पष्ट किया गया है। चेतना का अभाव या चेतना का प्रभाव कह सकते हैं, इफेक्ट कह सकते हैं। चेतना का प्रभाव व्यक्ति के डॉट डॉट एवं उसकी अभिव्यक्तियों में दृष्टिगोचर होता है, तो वो होता है आपका सी ऑप्शन, अनुभव। ठीक है, चेतना का प्रभाव व्यक्ति के अनुभव, ठीक है, अनुभव जो होता है, ठीक है, एवं उनकी अभिव्यक्तियों में जो दृष्टिगोचर है उस पर होता है। इस तरीके को अनुभव यहाँ आ जाएगा आपके, इसके में अनुभव आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव चेतना स्वभावता निम्नलिखित में से किस प्रकार का प्रयत्न है या प्रयत्न करता है? तो सभी का ऑप्शन नंबर आएगा बी ऑप्शन, विश्व जगत से परिचय। विश्व जगत से परिचय क्या कहलाता है? मानव चेतना स्वभाव निम्नलिखित में किस प्रकार प्रयत्न करता है? तो विश्व जगत परिचय करना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है एक सौ छब्बीसवां क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव चेतना का पूर्ण रूप से विकसित होने के पश्चात वह निम्नलिखित में से कौन सा प्रयास करती है? तो ऑप्शन नंबर ए, जिसे कह सकते हैं भोग से मुक्त करती है। एंड मानव चेतना के विकास के निम्नलिखित में से कौन सी विधि है? तो वो है साथियों उपरोक्त सभी कर्म योग, भक्ति योग, ज्ञान योग।
नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि ज्ञान योग के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता को महत्व दिया गया है? तो 128 में क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी इनमें से किसी को नहीं दिया गया है। एंड निम्नलिखित में से कौन सा ज्ञान का प्रकार है? तो ज्ञान का जो प्रकार है वो है हमारा सविषय। क्या कहलाता है? सविषय कहलाता है, सविषय, ठीक है, ज्ञान का प्रकार है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है साधक की भक्ति, जो साधक की भक्ति दृढ़ को दृढ़ हो जाने पर, मतलब साधक की भक्ति दृढ़ हो जाने पर निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया होती है? कोई साधक है और उसकी भक्ति क्या हो जाती है? दृढ़ हो जाती है, तो उसके कौन सी क्रिया होती है? तो आप सभी का आंसर आएगा सी ऑप्शन, जिसे कह सकते हैं कामनाओं से मुक्ति। तो कामनाओं से मुक्ति कह सकते हैं, option number C. Next question है भक्ति योग का तात्पर्य निम्न में कौन सा है? तो भक्ति योग का जो तात्पर्य होता है वो ए ऑप्शन, भक्त का चिंत सदैव ईश्वर में होता है। भग, भगत कह सकते हैं जो भक्त है उसका चित्त जो होता है वो ईश्वर में होता है, उसका सब कुछ क्या होता है? ईश्वर में होता है, जो भक्ति। एंड कर्म योग का तात्पर्य निम्न से कौन सा है? तो कर्म योग का जो तात्पर्य है वो कहलाएगा हमारा निष्काम भाव कर्म। क्या कहलाता है? निष कह सकते हैं निष्काम भाव कर्म कहलाता है। एंड 133 में देखिए निम्न में से किसे कर्म योग की श्रेणी में नहीं माना जाता है? कर्म योग के श्रेणी में किसको नहीं माना जाता है? 134 का ऑप्शन नंबर डी रहेगा, इसे बोल सकते हैं कामवर्ध कर्म करना, कह सकते हैं कामना वर्ध जो कर्म होता है उसे कर्म योग के श्रेणी में नहीं रखते हैं। और यहाँ कह रहा है मंत्र योग के साथ साथ निम्नलिखित में से कौन सा योग आवश्यक होता है? तो मंत्र योग के लिए साथ साथ कौन सा कर्म जो है आवश्यक होता है? तो वो होता है भक्ति योग करना। ठीक है, कौन सा योग करना? भक्ति योग करना। आंतरिक शक्तियों को जागृत करने के लिए कौन सा योग करना चाहिए? आंतरिक शक्तियों को, अंदर की शक्तियों को जागृत करने के लिए हमें मंत्र योग करना चाहिए। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा मंत्र मंत्र का का कार्य है? कौन सा मंत्र का कार्य है? तो सभी का ऑप्शन नंबर ए आएगा, प्रकृति में स्पंदन उत्पन्न करना क्या है? मंत्र का कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा हट शब्द को स्पष्ट करता है? हट शब्द को जो स्पष्ट करता है वो कौन करता है? सभी का ऑप्शन नंबर आएगा बी ऑप्शन, जिसे कहते हैं जबरदस्ती। हट करना मतलब किसी चीज से कोई भी चीज जबरदस्ती कराना, हट शब्द को स्पष्ट करता है जबरदस्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस योग में साधक कमजोर हो जाते हैं, तो ऐसा कौन सा योग है जिसमें साधक जो है वो कमजोर हो जाता है? तो वो हो जाता है हठ योग में। कौन सा? हठ योग में वो साधक क्या कमजोर हो जाता है। सूर्य नाड़ी एवं चंद्र नाड़ी का उपयोग निम्नलिखित में से किस योग में किया जाता है? तो वो किया जाता है हठ योग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग में आता है? तो अष्टांग योग में जो आता है वो आता है यम नियम आता है। एंड आध्यात्मिक चिंतन को निम्नलिखित में से क्या धरे, क्या घेरे रहते हैं? तो 141 का ऑप्शन नंबर डी, जिसे कह सकते हैं उपरोक्त सभी, क्रोध, ईर्ष्या और लालच घेरे रहते हैं। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस योग में श्वास संबंधी गतिविधियों को स्पष्ट किया गया है? तो वो किया गया है बी ऑप्शन को, जिसे कह सकते हैं अष्टांग योग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आध्यात्मिक विकास की धारा सी कह सकते हैं आधारशिला निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए जो आध्यात्मिक विकास होता है उसकी जो आधारशिला होती है वो होती है मानव चेतना। कौन सी होती है? मानव चेतना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आध्यात्मिक आध्यात्मिकता निम्नलिखित में से किसे जागृत करने का प्रयास करती है? तो वो करती है ए ऑप्शन मानव चेतना को। एंड अध्य कह सकते हैं अध्ययन दर्शन में चेतना किस किसके समार्थी है, समानार्थी है, मतलब किसके समान है? जो अद्मय जो दर्शन है वो किसके समान है चेतना? आप कहोगे ए ऑप्शन वो है हमारे निरपेक्ष सत्ता के समानार्थी है। ठीक है, तो निरपेक्ष जो सत्ता होती है उसके। एंड चेतना मानसिक क्रियाओं का योग है, ये किस प्रकार का पक्ष है? तो चेतना है वो मानसिक क्रियाओं का योग है, ये किस प्रकार का पक्ष है? तो आप सभी का कहेंगे ये हमारा वैज्ञानिक पक्ष है। निम्नलिखित कह सकते हैं कि योग, देखिए योग के अनुप्रयोग में सम्मिलित है, तो योग के अनुप्रयोग में जो सम्मिलित है ए ऑप्शन इज राइट रहेगा। तो आप कहोगे योग वह, तो देखिए योग वह चाबी है जो व्यक्ति के साथ साथ व्यक्ति के साथ साथ समस्त जो समुदायों की, ठीक है, आर्थिक प्रशंसा के द्वार खोल देती है। एंड तीसरा देखिए, एंड अनुप्रयुक्त दर्शन मानव के प्रयोग से परिलक्षित होता है। और चौथा है, आधुनिक समय में योग के अनुप्रयुक्त दर्शन का विशेष रूप से महत्व है। ठीक है, ये तीनों हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेतना से संबंधित है, तो चेतना से कौन-कौन संबंधित होता है? तो 148 का सभी लोग आंसर कमेंट सेक्शन में देने की कोशिश करेंगे। पहला, चेतना शब्द का प्रयोग ज्ञान, बुद्धि, चेतन एंड जीवन का अर्थ अर्थ में किया गया है, जीवन के अर्थ में किया गया है। एंड सत्य असत्य शुभ अशुभ संबंधी मनुष्य के विचार चेतना के कारण ही कह सकते हैं अस्तित्व में आते हैं। एंड अलग अलग परिस्थितियों में, परिस्थितियों से चेतना का स्वरूप भी अलग अलग होता है। तो ये चारों हमारे ऑप्शन राइट रहेंगे, एक पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, तीन option is right. Next question है, देखिए ग्रंथों के बारे में विचार करने के लिए बोला है, तो ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं पूछे जाएंगे, सिंपल चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन पूछे। इसको देखिए मानव चेतना से संबंधित है, तो फिर वही मानव चेतना से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया, तो यहाँ भी हमारा 150 का जो क्वेश्चन रहने वाला है वो है सी ऑप्शन, पहला तीसरा चौथा, तो आप देख सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आपसे ज़्यादा बड़े क्वेश्चन नहीं पूछता है, एग्जामर आपसे छोटा है, फिर भी मैं आपको इन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो पहला है चेतना। चेतना सामाजिक वातावरण एवं संस्कारों से विकसित होती है। और दूसरा है हमारा पहला, दूसरा वैदिक ऋषियों ने ध्यान योग के द्वारा चेतना अग्रित करने का प्रयास किया है। मानव चेतना आत्म संयम की चिकित्सकीय पद्धतियों में से भी अवलोकन कराती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए इसमें तीसरा, ये चौथा नहीं है, इसमें ये वाला होगा। मानव चेतना के विकास से मनुष्य ज्ञान, मनुष्य ज्ञान की एंड स्वाधीनता की पूर्णता प्राप्ति की जाती है। तो ये तीनों हो जाएंगे आगे के। गाइस अब आगे देखिए क्वेश्चन इक्यावन, एक सौ इक्यावन क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है। इसमें जो सत्य कथन है वो बात करेंगे तो एक सौ इक्यावन क्वेश्चन का आंसर बी रहेगा, मतलब कि पहला और दूसरा कथन सत्य है। मतलब कि अलग परिस्थिति कह रहा है, अलग परिस्थिति में चेतना का स्वरूप अलग होता है एंड धार्मिक ग्रंथों में चेतना का अलग अलग स्वरूप होता है, ये बोला गया है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, गलत कौन सा है आपसे पूछा गया है। यहाँ गलत तो हम आप देख सकते हैं गलत जो है ऑप्शन नंबर डी, मतलब पहला तीसरा चौथा, पहला दूसरा तीसरा चौथा, ये तीनों गलत है। कह रहा है कि चेतना, चेतना के बीज वेदों में मिलती है, तो चेतना की जो बीज है वो मेलों वेदों में नहीं मिलती है। एंड भक्ति योग साधन में ईश्वर की प्रति संप्रण होता है, तो ये भी गलत है। एंड योग साधन के लिए जो मोक्ष प्राप्ति होती है ये भी गलत है। एंड चेतना चंचल स्वरूप मन है, तो ये भी गलत है। चेतना तो चंचल का स्वरूप मन नहीं है, ये नहीं मानेंगे। मन मतलब कि हमारा ब्राइंड जो मन है वो, ठीक है। यहाँ देखिए सत्य बातें हमसे पूछी गई हैं, तो एक सौ तिरपन में क्वेश्चन का आंसर देखिए, एक सौ तिरपन का ऑप्शन नंबर बी राइट रहेगा, दूसरा तीसरा बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ये दोनों जो हमारे दुष्कर्म कर्मों की गति देना एंड और कह सकते हैं निष्काम भाव से कर्म करना, ये हमारे बिल्कुल सत्य है, ठीक है, कर्म के योग हैं ये।
बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है जो आपको चार वर्ड माल बोल रहा है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपसे नहीं पूछेगा तो मैं उन क्वेश्चनों के बारे में नहीं देखता है। बाकी सिंपल जो चार ऑप्शन वाले क्वेश्चन है उनको थोड़ा सा देख लेते हैं ताकि आपको ये बड़े बड़े क्वेश्चन इतने नहीं पूछेगा। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से हमारे स्टार्टिंग होते हैं कि ठीक है आसन किसे कहते हैं। तो हम इसके जो आगे के जो क्वेश्चन है, क्योंकि मैंने यहाँ क्वेश्चनों को ऑप्शनों को नहीं मिटाया है, तो हम इसके पार्ट थ्री में देखेंगे, पार्ट थ्री में इस वीडियो को देखेंगे आगे के। ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ आज मैं सारे यूनिट थ्री को ख़त्म करूँ और वीडियो को फोर्थ यूनिट में हम कल को देखकर पूरे पेपर को ख़त्म करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। इसकी PDF को डाउनलोड करने के लिए paper hacker dot in website पर जा सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। और हमारा दूसरा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।